दोस्तों welcome to Pi Study Circle. दोस्तों आज हम बात करेंगे Practical के date sheet के बारे में। जैसा कि आपको पता है आपके Practical अप्रैल 2022 वाले बच्चों के जो Practical हैं वो 14 मार्च से आपके स्टार्ट हैं। अब बच्चों को कन्फ्यूज़न ये रहता है कि सर 14 से 19 के बीच में जैसे डेट दी दी है तो इसमें कौन से दिन हमारा Practical होगा, क्योंकि इसमें बहुत सारे Subjects लिखे हैं, बच्चों को ये पता नहीं चल पाता कौन से दिन आपको Practical के लिए जाना है। तो जो भी इस तरह के डाउट हैं आपके वो सारे के सारे इस वीडियो में दूर हो जाएंगे। और साथ में आपको जिन बच्चों ने Practical फाइल नहीं बनाई है कैसे बनानी है इस बारे में हम बात करेंगे। तो जो भी नए बच्चे पहली बार वीडियो को देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें और साथ में वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दें, क्योंकि अगर कोई बच्चे का Practical रह जाता है, Practical फाइल नहीं बनाता है तो उसको बहुत ज़्यादा दिक्कत हो जाएगी। अगर कोई बच्चा Practical में फेल हो जाता है तो Practical में फेल बच्चा फेल ही माना जाता है, वो पास नहीं हो सकता। तो इसलिए कोई भी बच्चा ना रहे, इसलिए वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दें। सबसे पहली बात करें हम इसकी जो date sheet के बारे में, 14 मार्च से आपके Practical स्टार्ट हैं, तो 14 से 19 के बीच में इन Subjects के Practical आपके होने हैं, जैसे होम साइंस है, bio, geography, painting, computer science, mass communication और early childhood care and education. तो ये आपके सीनियर सेकेंडरी के 12th क्लास के, और ये जो Subjects हैं आपके 10th क्लास के, साइंस टेक्नोलॉजी, होम साइंस और कर्नाटक संगीत, कर्नाटक संगीत जो है आपका। तो इनके Practical 10th वालों के होने कब होने, 14 से लेकर के उन्नीस, 19 मार्च को। अब ये कौन से पर्टिकुलर मतलब किस टाइम जाना है और कौन से दिन जाना है, तो एक चीज़ मैं बता दूं यहाँ पर आपको, आपका जैसी इसका Practical का एक आपका hall ticket आता है, hall ticket में आपका सेंटर भी लिखा होगा कि आपको कहाँ पर जाना है और साथ में डेट लिखी होगी, तो डेट वहाँ भी इसी तरह से लिखी होगी 14 से 19 मार्च। तो जब आपका hall ticket आ जाएगा तो जो भी आपका सेंटर होगा आपको सेंटर के बाहर जाना है। सेंटर के जब आप बाहर पहुँच जाओगे तो वहाँ पर एक पर्चा लगा होगा और उस पर्चे पर आपको जो है वहाँ पर आपके रोल नंबर के अकॉर्डिंग आपको बताया जाएगा कि आपको कौन से दिन आना है। क्योंकि होता क्या है, जैसे मान लो एक सेंटर में 500 बच्चे हैं, 500 बच्चों का Practical एक दिन कराना तो पॉसिबल है नहीं, इसलिए ज़्यादा टाइम मिलता है 14 से 19, मतलब 4-5 दिन। तो उसमें क्या है, वो स्टडी सेंटर वाले अपने अकॉर्डिंग मतलब 100 100 50 50 बच्चों को जितना वो करा सकते हैं उस हिसाब से बच्चों को बुलाते हैं और Practical कंडक्ट करा देते हैं। तो वो आपको उसी दिन वहाँ पर Practical से एक दिन पहले आपको, जैसे मान लो 14 मार्च है तो आप 13 मार्च को स्टडी सेंटर पे अपने चले जाओगे, जो भी आपका एग्जाम सेंटर होगा Practical का, और वहाँ पर आपको बाहर जो नोटिस लगा होगा उस नोटिस में आपको देखना पड़ेगा कि आपका रोल नंबर के अकॉर्डिंग आपका कौन सा दिन बैठ रहा है। जैसे सपोज करो किसी बच्चे का रोल नंबर है 150, ठीक है, और पहले, पहले दिन उन्होंने 100 बच्चों को बुलाया, 1 से लेकर 100 तक, तो दूसरे दिन किसका आएगा, 150 वाले का फिर दूसरे दिन आ जाएगा। तो इस तरह से आपको वहाँ पर जाके चेक करना पड़ेगा। अब ये कुछ बच्चों को ये कन्फ्यूज़न रहती है कि सर अब मतलब हमारा जो हमें कैसे पता चलेगा एग्जाम सेंटर कहाँ पर है Practical का। तो मैं बता दूं 90% केस में तो जो आपका स्टडी सेंटर रहता है वही आपका एग्जाम सेंटर रहता है, और लेकिन 10% केस में वो चेंज हो जाता है, क्योंकि कुछ स्टडी सेंटर बंद हो जाते हैं तो फिर उनका Practical का एग्जाम सेंटर भी चेंज हो जाता है। तो ये आपको एग्जैक्ट पता चलेगा आपके hall ticket में, ठीक है। तो hall ticket जैसे ही आ जाएगा आपको तुरंत उसकी वीडियो मिल जाएगी। तो इसलिए चैनल को ज़रूर ध्यान से सब्सक्राइब कर लेना अगर किसी बच्चे ने नहीं कर रखा, और बेल आइकन को भी प्रेस कर लेना जिससे कोई भी वीडियो आएगी वो आपसे मिस ना हो।
और तो अब इसके बाद 14 से 19 वालों के क्लियर हो गए। फिर अगली जो शिफ्ट है वो 21 से 26 मार्च है, उसमें इन इन सब्जेक्ट के Practical जो नीचे दिए गए हैं इनके आपके 21 से 26 के बीच में होंगे। तो आपको करना क्या है, Practical वाले दिन आपको अपनी बस केवल Practical फाइल लेकर के जानी पड़ेगी और पेन पेंसिल ये सारी चीज़ें लेके जानी पड़ेंगी। पेंटिंग वगैरह में आपको कलर्स वगैरह और ड्राइंग शीट वगैरह भी लेके जानी पड़ेगी। तो पहले अगर जिन बच्चों ने Practical फाइल नहीं बनाई है वो क्या करें, वो सबसे पहले अपनी Practical फाइल बना लें। Practical फाइल अगर किसी बच्चे के पास नहीं है तो हमारी ऐप है PSC Pi Study Circle, PSC Pi Study Circle के नाम से हमारी ऐप है। आप हमारी ऐप इंस्टॉल करो और ऐप के अंदर आपको सभी Solved Practical मिल जाएंगे। ऐप का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में भी दिया गया है, तो वहाँ से भी आप ऐप को इंस्टॉल, ऐप तो आपके फ़ोन में होनी ही चाहिए क्योंकि उसके अंदर जो है आपको सारे के सारे Practical ही नहीं बल्कि आपके जो है बुक्स की पीडीएफ, पिछले साल के क्वेश्चन पेपर, ये सारी चीज़ें वहाँ पर आपको मिलेंगी। तो आप ऐप इंस्टॉल कर लो और उसमें से अपनी Practical फाइल देख करके बना लो। अगर फिर भी किसी बच्चे को मतलब Practical फाइल वहाँ से नहीं ले पाता है, कोई प्रॉब्लम है, तो आप जो है हमारा 7303838 500 ये हमारा व्हाट्सएप नंबर है, यहाँ से भी आप मैसेज करके हमसे Practical फाइल को ख़रीद सकते हैं। तो Practical फाइल का नॉमिनल चार्ज है, आप आराम से उसको ख़रीद के आराम से बना सकते हैं। लेकिन Practical फाइल जो है हमारी बेस्ट टीचर्स ने बनाई है और जो बिल्कुल एक्सपीरियंस्ड फैकल्टी ने वो बनाई है, उसमें आपको बहुत अच्छे मार्क्स मिलेंगे। आपकी Practical फाइल में कोई भी उसमें कमी नहीं है, कई कई बार हमने चेक भी किए हैं। तो आप जो है फटाफट जो है जो जो बच्चे नए देख रहे हैं वो मैं उनसे फिर रिक्वेस्ट करता हूँ चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर रखें, क्योंकि हम नहीं चाहते कोई भी अपडेट आपसे अगर मिस हो जाए और आपका साल ख़राब हो जाए या आपको उसका कुछ ना कुछ हर्जाना भुगतना पड़े। क्योंकि काफ़ी सारे बच्चों का भी एग्ज़ाम फ़ीस जमा नहीं कर पाए हैं, जैसे वो बच्चे बोल रहे थे कि सर हम जो है एग्ज़ाम फ़ीस जमा नहीं कर पाए तो क्या करें। इसलिए हम बार बार बच्चों को रिमाइंड कराते हैं कि भाई ऐसा ना हो कि कोई बच्चा रह जाए। इसलिए आप जितने भी बच्चे देख रहे हैं इसको ज़्यादा से ज़्यादा एक बार शेयर ज़रूर कर दें। जिन ग्रुप में भी आप जुड़े हुए हो उन सभी ग्रुपों में भी इसको शेयर ज़रूर कर दें, जो किसी बच्चे का Practical ना छूट जाए। अगर Practical छूट गया तो बच्चा Practical में फ़ेल है तो फेल ही माना जाता है, फिर आपको अगले साल दोबारा फीस भरनी पड़ेगी और फिर दोबारा Practical देना पड़ेगा। तो बस ये एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन थी आपके Practical के रिगार्डिंग। अगर वीडियो आपको पसंद आया हो तो लाइक और शेयर ज़रूर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर रखना, साथ में ऐप को भी इंस्टॉल कर लेना। तो ठीक है दोस्तों, मिलते हैं अगले सेशन में, तब तक के लिए keep study in Pi study. Thank you.